दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फाइनल ईयर का subject community health nursing part two, उसके वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके इस यूनिवर्सिटी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ मैं इस एक सब्जेक्ट की ब्रॉड अंडरस्टैंडिंग है वो आपके साथ डिस्कस करूंगा। साथ ही साथ मैं आपको इसके रिलेटेड जो भी कॉम्पिटिटिव के लिए कुछ सलाह है, कौन से टॉपिक है, वो भी आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो के एंड तक देखें और समझिए कि जो कम्युनिटी है वो क्या मांगती है आप फोर्थ ईयर में जाते जाते, क्योंकि देखा जाए तो ये आपको एक बहुत ही बोरिंग सब्जेक्ट भी लग सकता है, क्योंकि इसमें बहुत सारे नए डाटा होते हैं और नए डाटा को ऐड करना और उसमें से फैक्ट है जो सही है उन चीज़ों को ढूंढना बहुत हेक्टिक हो जाता है। ठीक है, तो ये अपने आप में एक थोड़ा बहुत टफ सब्जेक्ट भी है जो मुझे भी लगता है पर्सनली। तो हम बात करते हैं चलिए Community Health Nursing की, ठीक है, और इसकी सब्जेक्ट की अंडरस्टैंडिंग की। चलिए गाइस, अगर अपन अपने इस फोर्थ ईयर के प्लान को देखें तो फोर्थ ईयर में अपन टोटल सात, अ, सात यूनिट है उनको फेस करते हैं। ओके, पहली है भाई कम्युनिटी हेल्थ क्या होती है, दूसरी है कि हेल्थ प्लानिंग और पॉलिसीज है उससे रिलेटेड हम क्या-क्या पढ़ सकते हैं, मतलब एक, अ, स्वास्थ्य नीति या फिर बोला जाए हेल्थ पॉलिसी है वो क्या होती है। देन जो थर्ड यूनिट है वो डील करती है P H C, C H C या फिर हेल्थ केयर डिलीवरी सिस्टम के साथ। देन जो फोर्थ, अ, जो अपने फोर्थ नंबर पे यूनिट आ रही है वो है सी एच एन की कौन कौन सी या कम्युनिटी हेल्थ नर्सेज की कौन कौन सी अप्रोच है, कंसेप्ट है, रोल क्या होते हैं, रेस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है, उनके साथ ये सब डील करती है। जो फिफ्थ है वो अपना अपने एक ओवरऑल हेल्थ प्रमोशन कैसे करना उसके कौन कौन से तरीके हैं उनके साथ डील करती है। सिक्स यूनिट है वो बहुत ज़्यादा लंबी भी है और इंपॉर्टेंट भी है, नेशनल प्रोग्राम, भारत देश में कौन कौन से नए प्रोग्राम चल रहे हैं, और यही एक यूनिट है जहाँ पे नए अपडेट्स आते रहते हैं, क्योंकि भाई साहब हर साल कुछ ना कुछ प्रोग्राम लॉन्च होते हैं तो वो सब हमें पढ़ने पड़ते हैं। और जो सेवन है वो हेल्थ एजेंसीज कौन कौन सी है नेशनल लेवल पर और इंटरनेशनल लेवल पे। तो चलिए अपन बात करते हैं अपनी यूनिट फर्स्ट की। यूनिट फर्स्ट के अंदर अगर देखा जाए तो मैं सबसे पहले भाई जो पुरानी चीज़ें हैं जैसे सी एच एन की डेफिनेशन क्या होती है, Community Health Nursing के प्रिंसिपल क्या क्या है, स्कोप क्या है, कंसेप्ट क्या है, ये चार चीज़ें पढ़ लेंगे। रीज़न ये है कि भाई वो सी एच एन फर्स्ट को भी कहीं ना कहीं मिला के ही देता है, फिर अगर अपन ये नहीं पढ़ के जाए और एग्जाम में आ जाए तो दिक्कत हो जाती है। ठीक है, फिर यूनिट फर्स्ट में जो अपने सिलेबस की चीज़ें हैं वो ये है, जैसे अप्रोच ऑफ सी एच एन आपको पढ़ लेने, नए कौन कौन से ट्रेंड है Community Health Nursing में वो पढ़ लेने हैं, और एक कम्युनिटी हेल्थ नर्सेज का क्या क्या रोल होता है वो हमें पढ़ना है। ओके, देन अगर यूनिट सेकंड की बात करें तो इसमें अब यहाँ से अपन स्टार्ट करते हैं कि इंडिया के अंदर कौन कौन सी हेल्थ प्रॉब्लम है। इसको ही अगर बेटर वे में देखा जाए तो अर्बन में क्या है और रूरल में क्या है। आगे एक क्वेश्चन है जो वापस आ जाएगा। ओके, तो अगली इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन बनता है वो ये है कि अपने इंडिया में कौन कौन सी हेल्थ प्लानिंग चल रही है, कौन सी पॉलिसी चल रही है। इसी के अंदर ही फाइव ईयर का प्लान आता है, वो भी बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि भाई फाइव ईयर प्लान क्या होता है। ओके, तो ये अपने लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। देन जो थर्ड है वो अगेन वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि कौन कौन सी हेल्थ कमेटी है जो आई थी। अब देखिए मेरी, आ, मेरे हिसाब से देखा जाए तो हो सकता है कि इस बार एक आपके एग्जाम में ये सवाल पक्का आए कि भाई कौन कौन सी हेल्थ कमेटी है, उसमें से कोई तीन हेल्थ कमेटी है उनके बारे में अच्छे से लिखो, या फिर कोई कमेटी की नाम देते जैसे भोर कमेटी, करतार सिंह कमेटी या मुदलियर कमेटी, इन्होंने क्या क्या काम किए थे वो सब लिखो। तो मुझे जैसे है वो लग रहा है कि सेकंड या थर्ड, इसमें से एक पक्का आना और थर्ड का ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि आपके एग्जाम में आए। ओके, देन आगे हम बात करें तो नेशनल हेल्थ पॉलिसी क्या होती है। ओके, मतलब हमें जानना ही पड़ेगा कि भाई नेशनल हेल्थ पॉलिसी चीज़ है क्या, उसके गोल क्या होते हैं, प्रिंसिपल क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, डिस्क्रिप्शन क्या क्या है, उसमें रोल ऑफ नर्स क्या है, वो सब हमें पढ़ना है। ओके, एक फिफ्थ क्वेश्चन है एस बी ए क्या होता है। एज शॉर्ट नोट चार नंबर में आ सकता है। स्किल बर्थ अटेंडेंट है उसका मतलब क्या होता है, P H C C H C में क्या डिफरेंस होता है वो आ सकता है, और रिकॉर्ड मेंटेनेंस है वो कैसे करते हैं वो सब आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। ओके, और रिकॉर्ड मेंटेनेंस है वो सब पूछ सकते हैं। आगे देखें तो health care delivery system India में किस टाइप का हेल्थ केयर डिलीवरी सिस्टम है, इस पर एक बड़ा सवाल आ सकता है। ये मैंने गोले में इसलिए कैद किया है क्योंकि एक बड़ा क्वेश्चन आ जाए आठ नंबर में, फिर हमें सब कुछ इसमें लिखना पड़ता है, P H C, C H C. देखिए गाइस, देखा जाए तो ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं आपस में लिंक होते हैं। सेंट्रल लेवल पे कौन सा हेल्थ केयर डिलीवरी सिस्टम है, ठीक है, और स्टेट लेवल पे किस टाइप से ये काम करता है, तो ये पूछा जाता है। आगे देखिए एक छोटा सा शॉर्ट नोट्स बनता है जिसका नाम है रेफरल सर्विसेज क्या होती है, वो हमें पढ़ लेना है। एमटीपी जो आपने ओबीजी में पढ़ ली पढ़ ही लिया होगा वो आपको पढ़ लेना है। प्रेग्नेंट मदर को क्या क्या आप हेल्थ एजुकेशन दोगे एज ए कम्युनिटी नर्स, वो आपको देखना है। और वाइटल स्टेटिक्स नाम का एक टॉपिक है जो आपकी कम्युनिटी में आता है, वो पढ़ना है। तो यहाँ से मैं जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो उठा रहा हूँ, जैसे कि पहला ही सवाल है वाइटल स्टेटिक्स, है ना। वाइटल स्टेटिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रेग्नेंट मदर की हेल्थ एजुकेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप कहीं ना कहीं एएनसी वाला टॉपिक जो है अपनी ओबीजी का वहाँ कवर कर लोगे और एमटीपी वाला है वो भी कवर कर लोगे, ठीक है। एक रेफरल सर्विस है तो आपको इसको इसको बस चार नंबर में पढ़ना है। यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो ये है, इंडिया के अंदर कौन कौन सा हेल्थ केयर डिलीवरी सिस्टम है, वो किस टाइप का है, वो हमें देखना है, ओके। अगला ये क्वेश्चन है कि पीएचसी और सीएचसी में क्या फ़र्क होता है, ठीक है। एक एसबीए नाम से जो टॉपिक है स्किल बर्थ अटेंडेंट, उसको आपको बस चार नंबर के हिसाब से प्रिपेयर करना है। तो ये सारी चीज़ें जो मैं आपको इस यूनिट में बताना चाहूँगा कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगली बात करें अगर यूनिट थर्ड की, यूनिट थर्ड में देखा जाएगा इस तो कम्युनिटी हेल्थ सर्विस क्या होती है, उसका पर्पज़ क्या है, कौन कौन से कंपोनेंट है, वो आपको पढ़ लेने हैं। और अगली बात करें तो रूरल हेल्थ सर्विस, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन कि गाँव के अंदर हेल्थ सर्विसेज कैसी है, वहाँ क्या चैलेंज है, क्या क्या हेल्थ नीड वहाँ पे, और यहाँ पे कम्युनिटी हेल्थ नर्स किस प्रकार से इस चीज़ को बेहतर बना सकती है। ये सवाल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है आपके लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं कम्युनिटी की पोस्टिंग गाँव में होती है, तो फिर इस चीज़ की रिक्वायरमेंट या फिर क्वेश्चंस के पूछने की रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है अपने आप में। आशा के ऊपर एक शॉर्ट नोट्स आ सकता है कि भाई चार नंबर में बताओ। आगे देखा जाए तो एक क्वेश्चन है जो आपने सेकंड ईयर में भी कहीं ना कहीं डील किया होगा, पीएचसी क्या होता है, ठीक है। आपने देखा होगा पी सेकंड ईयर में जब हम थे तब भी पीएचसी पूछ लिया जाता था, लेकिन पीएचसी फोर्थ ईयर का सब्जेक्ट है, ठीक है। प्राइमरी हेल्थ केयर क्या होता है, इसका organisation, principle, staffing pattern, role of nurse, type of और फंक्शन, ये सारी चीज़ें हैं वो पीएचसी के बारे में आपको पढ़ ही लेनी है, ठीक है। देन आगे बात करते हैं, ठीक है गाइस, एक बात सुनिएगा, Community health nursing बोरिंग है, थोड़ा लेंथी सब्जेक्ट भी है, ठीक है। तो इसलिए आपको थोड़ा बहुत मैं यहाँ पे एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी बता रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपका ये सीन है वो अच्छे से हो जाए और अपने इसमें से हंड्रेड परसेंट पेपर है वो टपक पड़े। देखिए आगे बात करें तो role of C H N nurse in family health service, ये एक फोर्थ यूनिट से क्वेश्चन है। मतलब जितने भी पारिवारिक प्रोग्राम होते हैं उसमें कम्युनिटी हेल्थ नर्स किस प्रकार से योगदान दे सकती है। आपने अगर कम्युनिकेशन और एजुकेशन टेक्नोलॉजी वाला सब्जेक्ट पढ़ा है तो वहाँ पे एक टॉपिक आया था आईईसी, इन्फॉर्मेशन एजुकेशन और कम्युनिकेशन। ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, कि भाई आईईसी क्या होता है, तो इसकी डेफिनेशन और इसके क्या क्या एम है वो आपको पढ़ लेने हैं। लेकिन यहाँ पे इससे भी ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, स्कूल हेल्थ सर्विसेज कौन कौन सी है वो सारी, ओके। देन एक क्वेश्चन है होम विजिट क्या होता है, इसकी डेफिनेशन और इसके प्रिंसिपल, ओके। होम विजिट क्या होता है, इसकी डेफिनेशन और इसके प्रिंसिपल आपको पढ़ने हैं। इम्यूनाइजेशन क्या है, ठीक है, वो आपको पढ़ लेना है। इम्यूनाइजेशन क्या होता है वो आपको पढ़ लेना है, पढ़ ही चुके हो, पीडीएम में पढ़ चुके हो, ओबीजी में पढ़ चुके हो। एक है भाई साहब ऑक्यूपेशनल हेल्थ हजार्ड, जो भी मजदूर वगैरह काम करते हैं उनके हेल्थ को क्या क्या प्रभाव पड़ सकता है, वो सारी चीज़ें हम इसमें पढ़ते हैं। तो मैंने आपको इस यूनिट में देखी जाए तो छः चीज़ें बताई, ओके। छः चीज़ों में मैं आपको सबसे जो इंपॉर्टेंट है वो बता दूँ। सबसे इंपॉर्टेंट है गाइस कि फैमिली हेल्थ सर्विसेज में नर्सेज का क्या रोल होता है, ऑक्यूपेशनल हेल्थ हजार्ड कौन कौन से हैं, ओके, और देन ये स्कूल हेल्थ सर्विसेज क्या होती है, then IEC, then home visit और देन इम्यूनाइजेशन क्या होता है, ये सब, ओके। अगली बात करते हैं अपनी फाइनल यूनिट, ठीक है।
उसमें अगर देखें तो यहाँ पे देखिए आपके लिए मैंने लिखे हैं, एक तो इंटरनेशनल एजेंसी कौन सी है और नेशनल एजेंसी कौन सी है। आपको कोई दो या तीन इंटरनेशनल या नेशनल एजेंसी के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ लेना है। सवाल ऐसे आएगा कि इंटरनेशनल एजेंसीज के नाम लिखो या फिर आएगा नेशनल एजेंसीज के नाम लिखो, और कोई दो इंटरनेशनल या नेशनल एजेंसी को बहुत अच्छे से डिस्क्राइब करो। ये सवाल है जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और आई होप आपके लिए ये सब्जेक्ट है वो ईजी बना रहे। इसके लिए आप इसको अच्छे से है वो लिखें और प्रिपेयर करें, ठीक है। आप इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हो और हमारे टेलीग्राम चैनल है वहाँ से भी पीडीएफ ले सकते हो, तो वहाँ पे आप इसको अपने में फॉलो करें। तो thank you so much for watching this video.